छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से संबंधित 10 प्रश्नों पर रोज हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं, जो कि cgpsc और cg vyapam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। सीधे सीधे हम लोग क्वेश्चंस पर आ जाते हैं। तो क्वेश्चन है आज का पहला क्वेश्चन कि कौन सा कथन भतरा नाट के संबंध में असत्य है। भतरा नाट जो कि बस्तर अंचल में काफ़ी फेमस है। तो पहला दिया हुआ है अ, इसमें पुरुष स्त्री की भूमिका करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सत्य है, पुरुष जो है स्त्री की भूमिका करते हैं। इसका आयोजन केवल दशहरा पर होता है, ना ना ना, इसका जो आयोजन है ये लोग कभी भी करते हैं, तो ये आपका गलत होगा और जो आंसर भी यही होगा। कौन सा कथन असत्य है वो चुनना था, तो यही आंसर होगा। अगले कुछ कथनों को भी देख लेते हैं। इसका आयोजन पूरी रात के लिए होता है, जी हाँ बिल्कुल सही है ये भी। इसमें उड़ीसा का प्रभाव है, हाँ ये भी सत्य है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रदेश का सर्वाधिक निवेश वाला औद्योगिक विकास केंद्र कौन सा है। तो हमारे छत्तीसगढ़ में बहुत सारे औद्योगिक विकास केंद्र हैं, तो सर्वाधिक निवेश वाला औद्योगिक विकास केंद्र कौन सा है ये आप लोगों को बताना है। कमेंट करके जल्दी से आप बताइए। तो देखिएगा जो सिलतरा है ना, जो कि रायपुर में है, सॉरी सिलतरा औद्योगिक विकास केंद्र, तो ये जो है सबसे बड़ा आ, मतलब कि सबसे सर्वाधिक निवेश वाला औद्योगिक विकास केंद्र है सिलतरा। बाकी जो सिरगिट्टी है ये बिलासपुर में है, उरला रायपुर में है और बोरई जो है दुर्ग में है, तो इसको ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ की जनजातियों से निम्न कथन संबंधित है। कथन दिया हुआ है, देख लेते हैं एक एक कथनों को। छत्तीसगढ़ की जनजातियों में गोंड सबसे बड़ा समूह है। देखो ये वाला जो क्वेश्चन है ना, इस टाइप का क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है। मैंने इसको cgpsc के क्वेश्चन पेपर से ही उठाया है, तो ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है। जनजातियों का जीवन यापन मुख्यतः शिकार पर निर्भर है। नहीं, वो कुछ खेती भी करते हैं, मतलब वो, वो ह्यूम कृषि करते हैं ना, ह्यूम कृषि, स्थानांतरित कृषि, जैसे कि जो अबुझमाड़िया है वो पेद्दा करते हैं इस टाइप से, तो वो लोग कृषि भी करते हैं। तो मुख्यतः शिकार पर निर्भर है, ये कहना गलत होगा, तो ये आपका असत्य है, इसको ले लेते हैं। जनजातियां छत्तीसगढ़ के उत्तरी और दक्षिणी पहाड़ी क्षेत्रों में निवास करती है। आ, ये भी थोड़ा सा ना घुमा दिया है इस क्वेश्चन को। देखिए कैसे घुमाया है, क्योंकि यहाँ पर बोल रहा है कि वैसे सभी, अगर यहाँ पर सभी लगाता ना कि सभी जनजातियां छत्तीसगढ़ के उत्तरी और दक्षिणी पहाड़ी क्षेत्र में निवास करती है, तब ये वाला कथन गलत हो जाता। अगर यहाँ पर अधिकतर लगा देता, अधिकतर जनजातियां छत्तीसगढ़ के उत्तरी और दक्षिणी क्षेत्र में निवास करती है, तो ये बिल्कुल सही हो जाता। लेकिन यहाँ पर कुछ नहीं लगाया है। लेकिन देखिएगा हमारे छत्तीसगढ़ में उत्तरी और दक्षिणी भाग, इसमें जो है जनजातीय जनसंख्या अधिकतर निवास करती है, मध्य में भी है लेकिन अधिकतर जो है उत्तर और छत्तीसगढ़ में, तो हम लोग इसको जो है सत्य मान सकते हैं। देखो इस तरह का जो क्वेश्चन होता है ना, थोड़ा सा आपको जो है सोचने पर मजबूर करेगा, तो इस तरह के क्वेश्चन को थोड़ा सा आप लोग सोच समझ करके बनाइएगा। जैसे कि ये जो दूसरा पॉइंट है ये भी बिल्कुल मतलब कि मुख्यतः शिकार पर निर्भर है, खेती भी तो करते हैं ना जो उनका स्थानांतरित कृषि, तो ये वाला गलत होगा। बाकी एक और दो यहाँ पर, एक और तीन यहाँ सही है, तो एक और तीन सही हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
ताहुतदारी प्रथा की शुरुआत किसने की थी? ताहुतदारी प्रथा की शुरुआत तो किसने की थी भैया? ताहुतदारी प्रथा की शुरुआत। ताहुतदारी क्या होता था? जो बंजर जमीन होता था उसको उपजाऊ बनाने का काम होता था ताहुतदारी प्रथा के तहत। जो सैंडिस है इसने जो है ताहुतदारी प्रथा की शुरुआत की थी। लोरमी और तरेंगा सबसे पहले ताहुत बनाए गए थे। अगला क्वेश्चन है, रायपुर डायनामाइट षड्यंत्र से कौन संबंधित था? रायपुर डायनामाइट षड्यंत्र क्या था कि जो हमारे छत्तीसगढ़ के जो युवा थे ना, वो डायनामाइट बम बना रहे थे ताकि उसके जरिए जो है क्रांति ला सके। तो इसमें जो बिलख नारायण अग्रवाल है इनका नाम अग्रणी है। बाकी जो परसराम सोनी है ये रायपुर षड्यंत्र केस से संबंधित थे। तो ये दोनों चीज़ आपको ध्यान रखना है, रायपुर षड्यंत्र केस और रायपुर डायनामाइट केस, और दोनों ही घटनाएं 1942 की थी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस राष्ट्रीय स्तर के नेता का छत्तीसगढ़ में आगमन नहीं हुआ था? मतलब कौन से राष्ट्रीय स्तर के नेता छत्तीसगढ़ नहीं आए थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल 1940 में आए थे और रायपुर के कांग्रेस भवन का उद्घाटन किया था। वी वी गिरी ये जब हमारे छत्तीसगढ़ में राजनांदगांव में मजदूर आंदोलन चल रहे थे तो उस समय आए हुए थे। मौलाना शौकत अली महात्मा गांधी जी के साथ आए थे 1920 में। लाला लाजपत राय ये जो है कभी भी हमारे छत्तीसगढ़ में नहीं आए थे। तो आंसर हो जाएगा आपका लाला लाजपत राय। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि मौर्यकालीन सिक्के छत्तीसगढ़ के किस स्थान से प्राप्त नहीं हुआ है? तो नहीं हुआ है, देखो अकलतरा से मिला है, ठठारी से मिला है, तारापुर से मिला है, लेकिन जो बालपुर है यहाँ से नहीं मिला है। बालपुर जहाँ पांडे बंधुओं का जन्म हुआ था ना, जो मुकुटधर पांडे, बंसीधर पांडे, लोचन प्रसाद पांडे, तो यहाँ से जो है कोई सिक्का वगैरह नहीं मिला है। अगला क्वेश्चन है, झंडा सत्याग्रह का आरंभ कहाँ से हुआ था? देखो जो झंडा सत्याग्रह है ये मध्य भारत में एक बड़े लेवल का आंदोलन था जो कि हमारे छत्तीसगढ़ में भी बहुत ज़्यादा फैला हुआ था। तो ये जबलपुर से शुरू हुआ था। कहाँ से? जबलपुर। बाद में फिर ये रायपुर, बिलासपुर, धमतरी, इन सब तरफ जो है फैल जाता है। शांतिपूर्ण था ये, पूर्णतः अहिंसा पर आधारित था। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य कब मध्य प्रदेश राज्य का अंग बना? काफ़ी बार पूछा गया है ये क्वेश्चन। तो 1956, 1 नवंबर सन 1956 को मध्य प्रदेश राज्य अस्तित्व में आता है और हमारा जो छत्तीसगढ़ है जो कि पहले मध्य प्रांत एवं बरार का हिस्सा हुआ करता था, उसको भी जो है मध्य प्रदेश के अंतर्गत सम्मिलित कर दिया जाता है। तो 1956। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य के स्वप्न दृष्टा कौन थे? बहुत ही सरल क्वेश्चन है, काफी बार पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। तो छत्तीसगढ़ के स्वप्न दृष्टा कौन थे भैया? पंडित सुंदरलाल शर्मा जी, जिनके कारण से महात्मा गांधी जी का छत्तीसगढ़ में आगमन हुआ। इनको जो है छत्तीसगढ़ का गांधी भी कहा जाता है। तो ये जो है छत्तीसगढ़ के प्रथम स्वप्न दृष्टा थे। इसी के साथ आज का ये क्वेश्चन वीडियो जो है यहीं पर समाप्त होता है। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए। किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो जरूर बताइएगा ताकि मैं उसको सॉल्व कर सकूं। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।